नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Mahavir Vyas अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम विटामिन B12 की कमी के लक्षण और इसके होम्योपैथिक उपचार के बारे में बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। मित्रों, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स और फाइबर्स की ज़रूरत होती है। विटामिन B12 भी इनमें से एक होता है। विटामिन B12 एक वाटर सॉल्यूबल विटामिन है। इसको कोबालमिन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि हमारा जो शरीर है ये खुद विटामिन B12 नहीं बनाता, इसीलिए हमको विटामिन B12 के लिए बाहरी सोर्सेज यानी कि आहार पर ही निर्भर रहना पड़ता है। विटामिन B12 के फंक्शंस यानी कि कार्य के बारे में अगर बात करें तो विटामिन B12 folic acid के साथ मिलकर शरीर में नए रक्त कण को बनाता है। साथ में विटामिन B12 brain और जो स्पाइनल कॉर्ड की नर्व्स होते हैं यानी कि जो चेता तंतु होते उसके ऊपर माइलिन शीथ को बनाने का कार्य करता है। ये माइलिन शीथ ऐसा है जैसे कि जो वायर होता है उसके ऊपर प्लास्टिक जो होता है वो कवर करता है इसको, ऐसे माइलिन शीथ नर्व को इंटैक्ट रखता है। अगर विटामिन B12 की डेफिशिएंसी हो जाए तो उसकी वजह से हमारी नर्व्स यानी कि चेता तंत्र वीक हो जाता है। विटामिन B12 food में स्थित प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट को एनर्जी में रूपांतरित करने का कार्य करता है। साथ में ये बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है, यानी कि जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है इसको बढ़ाता है और तनाव से निपटने में ये बहुत ही यूज़फुल विटामिन है, इसीलिए इसको एंटी स्ट्रेस विटामिन भी कहा जाता है। मित्रों, हमारे शरीर में किसी कारण अगर होमोसिस्टीन नाम का जो पदार्थ है वो बढ़ जाता है तो वो ब्लड वेसल को डैमेज कर देता है। जो विटामिन B12 है वो होमोसिस्टीन को नाश करने का भी काम करता है। साथ में ये शरीर के डीएनए और आरएनए के उत्पादन में भी हेल्प करता है। तो विटामिन B12 की कमी के कारण के बारे में अगर बात करें तो इसकी सबसे पहली वजह होती है एट्रोपिक गैस्ट्राइटिस, जिसमें जो स्टमक की इनर लेयर है वो थिन हो जाती है, जिसकी वजह से विटामिन B12 का अवशोषण कम हो जाता है। या जिसने बेरियाट्रिक सर्जरी कराई यानी कि मोटापा घटाने के लिए जिन्होंने पेट की सर्जरी कराई, इनको भी B12 की डेफिशिएंसी होने के चांस बहुत ही बढ़ जाता है। या छोटी आंत की कुछ बीमारियां होती है जैसे कि क्रोन्स डिसीज़ है या सीलियक डिसीज़ है, ऐसी बीमारियों में भी विटामिन B12 की अक्सर कमी हो जाती है। साथ में जो अल्कोहल बहुत ज़्यादा ले रहे हैं यानी कि जो दारू बहुत ज़्यादा पीते हैं उन लोगों को भी विटामिन B12 की डेफिशिएंसी अक्सर होती है। या कुछ इम्यून सिस्टम के डिसऑर्डर्स होते हैं जिसमें इम्यूनिटी हमारी कम हो जाती है, इसकी वजह से भी B12 की डेफिशिएंसी हो सकती है। या कुछ लोग ऐसे जो एसिडिटी की मेडिसिन बहुत ज़्यादा खा रहे हैं जैसे कि ओमेप्राजोल है या पेंटोप्राजोल है या राबीप्राजोल है, ऐसी कुछ दवाई अक्सर लोग लंबे समय से लेते हैं तो उनको भी विटामिन B12 की कमी हो सकती है। या डायबिटीज़ की एक मेडिसिन है मेटफॉर्मिन, ये जो लंबे समय से ले रहे हैं इनको भी ये डेफिशिएंसी होने का चांस बढ़ जाता है।
अक्सर जो वेजिटेरियन लोग हैं उनको भी ये कमी बहुत ही ज़्यादा होती है। साथ में जो वीगन हो गए यानी कि जो दूध या एनिमल प्रोडक्ट्स जो नहीं ले रहे उनको भी ये कमी अक्सर होती है। ऐसा माना जाता है कि जो आरओ का पानी ये पीने से भी विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है, लेकिन यह अभी पक्का नहीं है क्योंकि इसका रिसर्च अभी चल रहा है। मित्रों, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के लक्षणों के बारे में अगर बात करें तो सबसे इसका पहला सिम्टम है आलस, साथ में बहुत ही कमजोरी महसूस होती है, बहुत ही थकान लगती है, रक्त की कमी हो जाती है यानी कि एनीमिया, हीमोग्लोबिन हमारा कम हो जाता है, हमारी जो पाचन शक्ति है वो भी कमज़ोर हो जाती है, नेचर बहुत ही चिड़चिड़ा हो जाता है, साथ में आंखों की भी कमजोरी होती है, याददाश्त भी हमारी कमज़ोर हो जाती है, धड़कनें तेज़ होने लगती है, वीकनेस की वजह से कान में घंटी जैसी आवाज़ आती रहती है, हाथ पैर में झुनझुनी या सुन हो जाते, सर दर्द भी होता है, भूख कम लगती है, मुंह में छाले हो जाते, मेंसेस लेडीज़ में इरेगुलर हो जाता है और हमारी जो इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकारक शक्ति हमारी है वो कमज़ोर हो जाती है। विटामिन बी ट्वेल्व के डायग्नोसिस के बारे में अगर बात करें तो अगर हमारा ब्लड में जो विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल है ये 200 पी जी एम एल से अगर कम हो तो विटामिन बी ट्वेल्व की ज़रूर treatment लेनी चाहिए। विटामिन बी ट्वेल्व के जो सोर्सेज होते हैं उनमें जो नॉन वेजिटेरियन लोग हैं उनको मीट में या फिश में, एग्स में, चिकन में या क्रैब यानी कि केकड़े में से विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिलता है। तो अक्सर नॉन वेजिटेरियन फूड जो खाते हैं उन लोगों में बी ट्वेल्व की कमी बहुत कम ही पाई जाती है। मित्रों, आइए अब जानते हैं कि जो वेजिटेरियन लोग हैं उनको कौन से आहार में से ज़्यादा विटामिन बी ट्वेल्व मिल सकता है। तो फर्स्ट चीज़ है वाइट बटन मशरूम। जो मशरूम होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन और विटामिन बी ट्वेल्व होता है। दूसरी चीज़ है लो फैट मिल्क यानी कि जो बिना मलाई वाला जो दूध है उनको लेने से भी बी ट्वेल्व बहुत ही अच्छी मात्रा में मिलता है। थर्ड चीज़ है काजू और चौथी चीज़ है तिल। तिल में भी बहुत ही प्रोटीन और बी ट्वेल्व होता है। पांचवी चीज़ है दही और चावल। दही और चावल मिक्स करके खाने से बहुत ही ज़्यादा विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है। और एक चीज़ है कॉटेज चीज़। आम चीज़ के मुकाबले कॉटेज चीज़ में बहुत ही ज़्यादा विटामिन बी ट्वेल्व होता है। और ये सोया प्रोडक्ट्स यानी कि जो सोयाबीन या सोया मिल्क या सोया पनीर यानी कि जो टोफू होता है उसमें भी विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ही ज़्यादा मिलता है। और लास्ट चीज़ है अंकुरित आहार। जो स्प्राउट आहार होता है यानी कि जो चना है या मूंग है या कुछ भी जो अंकुरित जो आहार होता है उसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D और विटामिन के भी होता है। तो जिनको भी विटामिन की डेफिशिएंसी हो, चाहे ऐसे कोई भी विटामिन की डेफिशिएंसी हो, तो उनको अंकुरित आहार तो ज़रूर लेना चाहिए। तो इसमें ये सभी विटामिन आपको मिल जाएंगे।
मित्रों, अगर बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा है, यानी कि डेढ़ सौ से भी कम विटामिन बी ट्वेल्व, तो आपको डॉक्टर्स के परामर्श के अनुसार मिथाइल कोबालमिन की इंजेक्शन ज़रूर लगवाने चाहिए। अक्सर ये 10 से लेके 20 इंजेक्शन का कोर्स होता है। मित्रों, होम्योपैथी में भी विटामिन बी ट्वेल्व का बहुत ही अच्छा इलाज होता है। इसकी अगर मेडिसिन के बारे में बात करें तो सबसे पहली मेडिसिन है five phos six x. ये पांच फॉस में से मिलके बनती है, यानी कि calcarea phos, ferrum phos, kali phos, magnesium phos और नेट्रम फॉस। ये नर्व्स को बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाती है और कमजोरी को बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रीट करती है। अगर आपको भी विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है तो इसकी चार चार गोली सुबह, दोपहर और शाम लेने से बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। दूसरी मेडिसिन है Gelsemium-200। जिसको भी थकान बहुत ज़्यादा होती है, पूरे दिन नींद आती रहती है या चक्कर आते हैं या विचार करने की जो हमारी क्षमता है वो क्षीण हो जाती है, अगर ऐसे Symptoms है तो Gelsemium-200 पोटेंसी में दिन में एक बार लेने से बहुत ही फ़ायदा होता है। थर्ड मेडिसिन है Zincum met-200। जिसको भी हाथ पैर है वो सुन हो जाते हैं, यानी कि नमनेस बहुत ज़्यादा रहती है और टिंगलिंग होती है, यानी कि झुनझुनी हाथ और पैरों में बनी रहती है, और हमारे जो मसल्स है उसकी अगर बहुत ही ज़्यादा कमजोरी तो Zincum met-200 पोटेंसी में दिन में एक बार लेने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। और फोर्थ इसकी मेडिसिन है Merc sol-200। किसी को बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी के चलते अगर मुंह में या टंग में अल्सर यानी कि छाले हो गए, टंग में सूजन आ गई और मुंह में से बदबू आती और लार आती रहती, यानी कि सलाइवेशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए, तो Merc sol-200 पोटेंसी में रात को सोने से पहले कुछ दिनों तक लेने से ये सारे Symptoms दूर हो जाएंगे। और इसकी फिफ्थ मेडिसिन है Causticum-200। जो Causticum-200 वो जो हमारा मसल का जो कोऑर्डिनेशन है वो अगर कमज़ोर हो गए और साथ में हाथ पैर सुन हो जाते, चलते चलते हमारा जो बैलेंस है वो नहीं रहता, यानी कि हम अनस्टेडी हो जाते और कभी-कभी गिर भी सकता है कोई, तो अगर ऐसे सिम्टम है, खास करके हाथों में बहुत ज़्यादा कमजोरी और पैरों में कमजोरी, तो Causticum-200 पोटेंसी में दिन में एक बार लेने से बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। और एक सिरप है हिलवेल कंपनी का अल्फा अल्फा बी ट्वेल्व सिरप। ये जो सिरप है ये इसमें जिंक होता है, अल्फा अल्फा भी होता है और बी ट्वेल्व और कैल्शियम और आयरन, ये सभी का कॉम्बिनेशन होता है। तो हिलवेल कंपनी का अल्फा अल्फा बी ट्वेल्व सिरप लेने से भी बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। अगर बच्चा है तो इसको दिन में एक चम्मच खाने से पहले तीन बार लेना चाहिए और बड़ों को डेढ़ चम्मच सुबह, दोपहर और शाम खाने से पहले लेने से विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी बहुत ही अच्छी तरह से दूर होती है। मित्रों, उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। नमस्कार, जय हिंद।